दोस्तों, विक्रम और बेताल की पौराणिक कहानी को तो आपने सुना ही होगा, कैसे राजा विक्रमादित्य की मुलाकात बेताल से हुई थी और बेताल ने उन्हें अलग अलग कहानियां सुनाकर उनसे सही जवाब देने को कहा था। बेताल पच्चीसी के उसी कॉन्सेप्ट को डायरेक्टर पुष्कर और गायत्री ने पुलिस और गैंगस्टर पर आधारित फिल्म के रूप में दर्शकों को परोसा है। नाम दिया गया Vikram Vedha. फिल्म की शुरुआत होती है एस पी विक्रम से, जो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। विक्रम को अपराधियों की जान लेने में कोई दिक्कत नहीं है। अपने अभी तक के पुलिस के करियर में अठारह लोगों की जान ले चुके विक्रम और उसकी स्पेशल टीम को एक ही आदमी की तलाश है। ये आदमी शातिर होने के साथ साथ निडर और खूंखार भी है। इसके हैवानियत के चर्चे दूर दूर तक है। ये वो शख्स है जो तीसरे माले से तलवार लेकर कूदा और एक नेता के दो टुकड़े कर दिए। नाम है Vedha. महीनों से विक्रम और उसकी टीम Vedha की तलाश कर रही है। इसी बीच उन्होंने मिलकर कई गुंडों को मौत के घाट उतार दिया है। Vedha के लिए जाल बिछाने जा ही रहे थे कि वो खुद पुलिस के सामने हाजिर हो गया और यहीं से शुरू हुआ विक्रम और Vedha के बीच चूहे बिल्ली का खेल और कहानियों का सिलसिला, जो ढेरों ट्विस्ट और टर्न्स के साथ शॉकिंग और दिलचस्प डिटेल से भरा हुआ है। दोस्तों, Vedha अपनी कहानियों के जरिए विक्रम के साथ साथ आपको भी अपनी दुनिया में ले जाता है। उसकी दुनिया काली है, जिसमें रंग सिर्फ एक ही इंसान घोलता है और वो है Vedha का भाई। दूसरी तरफ विक्रम अपनी पत्नी प्रिया के साथ खुशहाल जिंदगी बिता रहा है। प्रिया पेशे से वकील है। दोनों की शादीशुदा जिंदगी में आग भी Vedha ही लगाता है। तो Vedha की कहानियां आखिर किस बारे में है? क्या विक्रम उसे पकड़ पाएगा या चकमा खा जाएगा? और Vedha के केस को लेकर एक दूसरे के खिलाफ खड़े विक्रम और प्रिया की सुलह होगी या नहीं, ये सब और बहुत कुछ फिल्म में देखने वाली चीज है। दोस्तों, इन सभी सवालों के जवाब आपको फिल्म देखने पर मिल जाएंगे। सबसे पहले बात Hrithik Roshan की करते हैं। ऐसा शायद पहली बार है जब Hrithik Roshan को एक निर्दयी और खूंखार गैंगस्टर के रूप में देखने का मौका मिला है। उनकी परफॉर्मेंस देखने के बाद इस किरदार के लिए उनकी मेहनत साफ नजर आती है। फिल्म में Hrithik Roshan को Vedha के तीन अलग अलग रूपों में देखा गया है। सभी रोल्स में उनका स्वैग अपनी जगह था। स्टाइलिश और कूल होने के साथ साथ Hrithik Roshan के Vedha रोल में आपके अंदर डर पैदा करने की क्षमता भी है। इंटेंस एक्शन सीन्स हो या फिर अल्कोहल या गाने में पागल बनती हो, हर रूप में Hrithik Roshan छाए हुए हैं। वही दोस्तों, Saif Ali khan ने अपने विक्रम के किरदार को काफी अच्छे से निभाया है। Vedha का एक डायलॉग है जिसे आपने ट्रेलर में देखा होगा। वो विक्रम से कहता है कि हम दोनों एक जैसे हैं सर। पर्दे पर आपको ऐसा होते हुए भी नजर आता है। एकदम अलग जिंदगी और जरूरतें होने के बावजूद विक्रम काफी हद तक Vedha जैसा है। वो भी चतुर और तेज तर्रार है और सबसे एक कदम आगे रहता है।
साथ ही साथ वो काफी ज्यादा इमोशनल भी है। विक्रम के किरदार को निभाना Saif Ali khan के लिए काफी मजेदार रहा होगा, क्योंकि उन्हें पर्दे पर देखने में मुझे तो मजा आया। Radhika Apte विक्रम की पत्नी प्रिया के रोल में है और Saif Ali khan संग उनकी केमिस्ट्री काफी बढ़िया दिखी। दोनों की नोक-झोंक, उनका प्यार और तकरार को देखना काफी अच्छा लगता है। फिल्म में the family man के शारिब हाशमी, रोहित सराफ, योगिता बिहानी और सत्यदीप मिश्रा जैसे बढ़िया कलाकार अहम रोल्स में है और सभी ने बेहतरीन काम किया है। वही दोस्तों, डायरेक्टर पुष्कर और गायत्री ने इस कहानी को काफी बढ़िया तरीके से लिखा है। ये बात दो हज़ार सत्रह में ही साबित हो गई थी, लेकिन उन्होंने इस फिल्म को भी उतने ही बढ़िया ढंग से बनाया है जितने तमिल वर्जन को बनाया था। फिल्म की कहानी आपको एक के बाद एक राइड पर लेकर जाती है और अपनी सीट से जोड़े रखती है। फिल्म में एक्शन का भी काफी सही डोज आपको मिलता है। सिनेमाटोग्राफी अच्छी है, एडिटिंग क्रिस्प है और बैकग्राउंड म्यूजिक तो लाजवाब है। तो बस फिर और क्या चाहिए। तो दोस्तों, कुल मिलाकर कहा जाए तो Hrithik Roshan और Saif Ali khan की फिल्म Vikram Vedha पैसा वसूल फिल्म है। ये बॉक्स ऑफिस पर एक नया इतिहास रचने में कामयाब होगी। तो Hrithik Roshan और Saif Ali khan के तमाम फैंस, आप बताइए कि आप Vikram Vedha के लिए कितने एक्साइटेड हैं और अगर आपने भी ये फिल्म देख ली है तो आपको Vikram Vedha कैसी लगी, जरूर शेयर कीजिए अपनी राय कमेंट सेक्शन में। साथ ही दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और बॉलीवुड के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए Indian Studio YouTube channel को। जय हिंद।